दोस्तों इंग्लेंड और न्यूजिलेंड की बीच ट्रेंड ब्रिज में खेले जा दे दूसरे टेस्ट मैच के पहले दिन के खेल के दौरान डेरल मिचल से जुड़ा एक बहुत इंटरस्टिंग मुमेंट देखने मिला लेकिन इस दौरान एक बहुती सीरियस घटना होने से बीच गई दोस्तों हुआ कुछ ऐसा कि न्यूजिलेंड की बल्लेबाजी के 56 ओवर में जैक लीच की तीसरी बॉल पर डेरल में चलने क्रीज से बाहर निकलकर लॉंगान बाउंडर की उपसे एक लंबा चक्का लगा दिया और बॉल सीरे ओडियंस में बैठी एक महीला की ह आत में रखे बीच गिलास के अंदर जागिरी जिससे बीच का गिलास तो पूरी तरह से तूटी गए और वो महीला भी सीरेस इंचेट होने से बाल बाल बच गई जिसके बाद पारी खत्म होने पर डेरल में चलने उस महीला के पास जाकर उनसे माफी भी मागी